नमस्कार, आप सभी दर्शकों का बहुत बहुत स्वागत है मेरे चैनल में। मैं आचार्य पंकज शास्त्री आपका अपने चैनल में हार्दिक अभिनंदन करता हूं। उपस्थित हूं ज्योतिष सम्मत बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के, और जैसा कि आप सभी को विदित होगा कि आजकल हमारा जो चर्चा का विषय बना हुआ है वह सन 2021 में शुभ मुहूर्तों को लेकर के बना हुआ है। मुहूर्तों का विश्लेषण हम कर रहे हैं और कल हमने मुंडन संस्कार पर बात की और आज हम जिस संस्कार की बात करेंगे वह हमारे सनातन धर्म का मूल संस्कार होता है, उसे कहते हैं यज्ञोपवीत संस्कार। कई क्षेत्रों में यज्ञोपवीत संस्कार को उपनयन, व्रतबंधन, मौंज बंधन और जनेऊ आदि नामों से जानते हैं। हमारा भारत देश इतना विशाल देश है और अनेक क्षेत्रों की कुल परंपराएं इसमें जुड़ी हुई हैं, इसलिए हम कोई भी संस्कार करते हैं तो सर्वप्रथम हमें इस बात का विशेष रूप से ध्यान देना चाहिए कि जैसी हमारी कुल परंपरा है उसी के अनुसार हम सभी संस्कारों को करें। उपनयन संस्कार सनातन धर्म में मुंडन संस्कार के पश्चात नौवां संस्कार होता है। विशेषकर आठवीं, ग्यारहवीं और बारहवीं वर्ष में इस संस्कार को कर लेना चाहिए। आजकल प्रायः यह देखने को मिलता है कि कुछ लोग इसको पहले नहीं कराते हैं और फिर शादी के समय ही यज्ञोपवीत धारण कर लेते हैं, लेकिन जैसा कि शास्त्र के अनुसार कहा गया है कि किसी भी व्यक्ति को संस्कार इसलिए करवाना चाहिए ताकि उसका बौद्धिक, मानसिक, शारीरिक विकास हो और साथ-साथ वह अपनी जिम्मेवारियों को समझे। अनेक संस्कार किए जाते हैं, तो संस्कारों का मतलब यह है कि आप आत्मनिर्भर बनते जाते हैं। जनेऊ का क्या नियम है, मुंडन का कैसा नियम है, अन्नप्राशन का क्या नियम है, शादी का क्या नियम है, उसके पश्चात आप पर क्या अतिरिक्त पड़ जाता है, क्या अतिरिक्त भार पड़ जाता है, तमाम चीजें हमारे संस्कारों में निहित हैं। बस हमें उनका अनुसरण करना चाहिए, फिर हमें कहीं भटकने की आवश्यकता नहीं है। तो यज्ञोपवीत संस्कार वैसे समग्र भारत में होता ही है, लेकिन संपूर्ण भारत में क्षेत्रीय कुछ परंपराएं हैं, अपने परंपरा के अनुसार आप करवा सकते हैं। लेकिन कुछ जानने योग्य बातें हैं जो कि संपूर्ण भारतवर्ष में, बल्कि जो भी सनातन धर्म के सनातन धर्म के जितने भी लोग होंगे, जितना जितने भी सनातन धर्म से जुड़े होंगे, उन सब के लिए जरूरी हो जाती हैं। उपनयन संस्कार का जो पहला नियम है वह यह नियम है कि उपनयन संस्कार भी मुख्य रूप से सूर्य उत्तरायण में ही होता है। इसके लिए सौ मास हैं माघ, फाल्गुन, चैत्र, वैशाख, ज्येष्ठ और आषाढ़। अर्थात देवशयनी एकादशी से पूर्व काल तक उपनयन संस्कार या यज्ञोपवीत संस्कार कर लेना चाहिए। दूसरी जो सबसे बड़ी बात है, जैसा कि आपने मुंडन संस्कार में सुना होगा कि ज्येष्ठ पुत्र के लिए ज्येष्ठ मास व ज्येष्ठा नक्षत्र में उत्पन्न हुए जातक के लिए ज्येष्ठ मास का हमेशा त्याज्य रखना चाहिए। उन्हें उस संस्कार को ज्येष्ठ माह में नहीं करना चाहिए। ज्येष्ठ माह अर्थात मई 15-16 से लेकर के जून 15-16 तक रहता है। तीसरी जो सबसे बड़ी बात है, यज्ञोपवीत संस्कार के लिए वसंत ऋतु तथा आठवां वर्ष की उत्कृष्टता इतनी होती है कि उनमें हम जन्म मास व जन्मदिन जन्म नक्षत्र को भी नहीं देखते हैं। अर्थात विशेष रूप से वसंत ऋतु में वसंत पंचमी के दिन अनेक विद्यालयों में व बटुकों को विशेष रूप से उसी दिन यज्ञोपवीत धारण करवाया जाता है। इसमें किसी भी तिथि नक्षत्र को दूषित नहीं मानते हैं। चौथी बात है, यद्यपि जन्ममास यज्ञोपवीत में त्याज है, तथापि आवश्यक होने पर जन्मदिन के 10 दिन छोड़कर अन्य दिनों में यह संस्कार दोषपूर्ण नहीं होता है। अर्थात यदि आपका जन्म दिवस है, जन्म माह चल रहा है और आपको आवश्यक स्थिति में यदि यज्ञोपवीत करवाना है तो आप 10 दिन को छोड़ करके संपूर्ण माह में बाकी के 20 दिनों में कर सकते हैं। अब जानते हैं सन 2021 के यज्ञोपवीत संस्कार के शुभ मुहूर्त कौन-कौन से हैं। तो जैसा कि आप सभी को विदित होगा कि देवगुरु बृहस्पति वर्तमान में मकर राशिस्थ हैं और जब भी हम कोई भी संस्कार की कोई शुभ मुहूर्त निकालते हैं तब देव गुरु बृहस्पति विशेष रूप से देखे जाते हैं। गुरुबल, चंद्रबल और सूर्यबल को विशेष रूप से देखा जाता है। तो वसंत पंचमी के दिन आप विशेष रूप से यज्ञोपवीत संस्कार करवा सकते हैं। उसके पश्चात अप्रैल माह में ही शुभ मुहूर्त है। अप्रैल 22 अप्रैल, 27 अप्रैल और 28 अप्रैल। वहीं मई में 16 मई, 21 मई, 23 मई और 30 मई। जून में 13 जून, 20 जून, 21 जून, 25 जून और 29 जून। और जुलाई में मात्र 11 जुलाई को आप उपनयन संस्कार करवा सकते हैं। अन्य क्षेत्रीय कुल परंपराओं के अनुसार यदि आपके यहाँ शरदीय नवरात्रि, विजयदशमी इत्यादि के मुहूर्त पर यदि आप करते हैं, रक्षाबंधन में यदि आपके यहाँ होता है तो निश्चित रूप से आप करवा सकते हैं। तो आपका जीवन मंगलमय हो।
मंगल कामनाएं हम करते हैं। नमस्कार। जानकारी अच्छी लगे तो इसको शेयर अवश्य करिएगा और चैनल पर यदि आप नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ ही किसी भी प्रकार की कोई शंका हो, कोई प्रश्न हो तो निःशुल्क आप हमारे व्हाट्सएप नंबर पर भेज दें, हम निश्चित रूप से उसका समाधान आपको बताएंगे।